डिस्क्लेमर, कृपया ध्यान दें, यह वीडियो को देखने के बाद कमेंट में पान खा के मत थूकना, धन्यवाद। हाँ तो कैसे हो भाई, आज हम बात करेंगे एमीवे बंटाई से इंस्पायर हुए और सॉरी एक्सपायर हुए। अब तुम सोचोगे कि एक्सपायर क्यों बोल रहे हैं, तो देखो यार, अगर कोई भी चीज़ का गलत उपयोग हो रहा है ना तो उसको हम एक्सपायर ही बोलेंगे, तो आज का हमारा खास मेहमान है ad rock.
और यही फैक्ट है। कोई बात नहीं।
तो ये बंदा एमीवे बंटाई से इंस्पायर्ड हुआ है, सॉरी एक्सपायर हुआ है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
तो देखो यार, जो मैं कहना चाहता हूँ वो तो तुम समझ जाओगे, पर इस दानव को समझ में थोड़ी आएगा।
अपन दानव है।
तो देखो यार, ये जो दानव है वो एमीवे बंटाई का सबसे बड़ा फ़ैन है। तो उसने एमीवे बंटाई के पास गया और बोला, भाई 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 मैं सबसे बड़ा आपका फ़ैन हूँ, मुझे अपना ऑटोग्राफ दीजिए। तो एमीवे बंटाई ने उसे अपने पास बुलाया और ऑटोग्राफ तो दिया नहीं, पर
तो गान में लात मार के भगा दिया।
तो मेरे ख्याल से तुमको समझ में आ गया होगा कि आज का वीडियो कैसा होने वाला है।
नहीं।
नहीं पता तो वीडियो को पूरा देखो, समझ में आ जाएगा।
ओके।
तो यार वीडियो शुरू करने से पहले कान में अपना हेडफोन लगा लो, क्योंकि गाली हम नहीं ये दानव देने वाला है।
हो नहीं सकता।
तो चलो यार लगा लो अपने कानों में सस्ते वाले हेडफोन और शुरू करते बिना किसी डिस्ट्रैक्ट के। तो यार ये लिख रखा है इंस्टाग्राम के बायो में इंस्पायर्ड बाय एमीवे बंटाई। तो चलो एक बार पहले बंटाई का गाना सुनते हैं।
लेबल से आने के बाद तेरा काम बना, लेकिन मेरा नाम और बंटाई से बना। क्या बिगेस्ट है तो तेरे सामने ही बहुत सारे वोट्स के साथ पीपल चॉइस अवार्ड उठाया क्या?
बहुत खतरनाक। अब इस दानव का गाना सुनते हैं।
छोटा ये रैप नहीं करे बकचोदी करते बेटा, मुंह में ले लो मेरा बहुत मोटा। तूने भौंक लिया अब मेरी बारी, मेरी एक लाइन तेरे पूरे डिस पे भारी। ये लंडू लौड़े मुझे कॉपी कर रहे बेटा, सबको पता है तेरी किसने मारी। हाँ।
अरे भोसड़ी के ये क्या था? मतलब नहीं भाई, बंटाई का गलत असर पड़ रहा है। अरे भाई तुम हिप हॉप करते हो, हिप हॉप की माँ बहन करते हो।
अबे पब्लिक को चूतिया समझा है क्या?
तो देखो यार, जितने भी हिप हॉप का आर्टिस्ट है सब अपने ऑडियंस को पब्लिक बोलता है। तो इसका पब्लिक है भाई कौन सा एज का होगा, मतलब अठारह प्लस का ही होगा। तो चलो एक बार इसका ऑडियंस को देखते हैं, मतलब पब्लिक को देखते हैं।
मेरा देश मेरा देश मेरा देश मेरा देश बदल रहा है।
अबे साले क्या था ये, दोनों बच्चों को देखो भाई। नहीं भाई, मतलब स्कूल बंद हो गया तो ऑनलाइन पढ़ाई करने के बजाय भाई ऐसा गाना सुनेगा, मतलब इसका फ़ैन है तो ऐसा गाना तो सुनता ही होगा।
देश संकट में है।
अरे दाना भाई, मान लिए कि तुम बहुत बड़ा आर्टिस्ट हो, शायद हमें लगता है तुम पढ़ाई छोड़ा है क्या, और आप शकल से खराब तो नहीं हो बट।
अबे तू थोड़ा सा बहन का लोड़ा क्या?
हाँ तो दाना भाई, मैं तुझे ना थोड़ा सा इंसानी भाषा समझाता हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा।
ओके।
तुम पिछवाड़ा को चूतर बोलो या गांड बोलो, दोनों सुनते ही बेकार लगता है।
समझ में आया क्या?
तुम किसी को खोल के बजाओ या बजा के खोलो, बजेगा तभी भी।
समझ में आया क्या?
यार हिप हॉप तो सब करते, लेकिन रैप और रैपर में बहुत अंतर होता है।
समझ में आया क्या?
तुम किसे मार रहे हो मतलब ये नहीं रखता, तुम किससे मरवा रहे हो मतलब ये रखता है।
समझ में आया क्या?
और हाँ, तुम पेल रहे हो या पेलवा रहे हो पता तुझे होगा।
समझ में आया क्या?
और मुझे पता है कि तुमको अभी कुछ समझ में नहीं आया होगा, क्योंकि तू खुद बोलता है और दानव भाई तू बना जैसा गाना है बना, बट यार इन दोनों बच्चे को देखो, तुम्हारा पब्लिक है, तुम इसे कलम चलाने के बजाय हाथ चलाना मत सिखाओ।
अपन दानव है।
समझ में आ रहा है?
और जिस तरह से यह दानव एमीवे बंटाई से इंस्पायर हुआ है ना, और सॉरी एक्सपायर हुआ ना, एमीवे बंटाई भी सोचेगा।
मजाक है क्या?
और तुम लोग यहाँ तक अगर वीडियो देख लिए हो ना तो तुम एक ही बात बोलोगे,
मार चोद दिए भैया जी आप तो।
और कुछ लोग हैं जो जाएगा कमेंट में अपना ऐसी तैसी करवाने।
बात तो सही है।
तो देखो यार, मुझे कोई किसी से हेट नहीं है, मतलब दुश्मनी नहीं है, जो भी बना रहे एंटरटेनमेंट के लिए बना रहे हैं। तो तुम्हें अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक मारो यार, और आप हमारे चैनल पर कहीं से भी आ गए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो, क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे ही वीडियो डालते हैं। और हो सके तो भाई यह वीडियो दानव के पास पहुंचा दो, क्योंकि थोड़ा सा इंसानी वाला हरकत करने लगेगा। बाकी हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।